नमस्कार दोस्तों, ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस Video में बात करेंगे GST क्या है, यह कैसे काम करेगा, इसके क्या फ़ायदे और नुकसान होने वाले हैं, वो हम सारे पॉइंट्स इस Video में समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्या है GST. सबसे पहले हम जान लेते हैं दोस्तों कि GST क्या होता है। GST का full form goods and service tax है। GST एक प्रकार इनडायरेक्ट या इसको यूँ कहा हिंदी में अप्रत्यक्ष Tax है। GST के अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं पर एक समान Tax लगाया जाएगा। राज्यसभा और लोकसभा दोनों में ही GST bill पास हो गया है। अब 1 जुलाई 2017 से पूरे भारत में हर सामान और हर सेवा पर सिर्फ और सिर्फ एक ही Tax लगाया जाएगा, जो कि GST रहेगा। यानी कि अब VAT Tax, एक्साइज ड्यूटी और Service Tax जैसे करों की जगह पर सिर्फ और सिर्फ एक ही Tax लगेगा, जो कि GST रहेगा। दूसरा, GST bill आने से पहले हम किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस या सेवा को लेते समय या खरीदते समय अलग अलग प्रकार के Tax गवर्नमेंट को पे करते थे, जो कि कई सारे होते थे। तो यहाँ पे हम जान लेते हैं कि GST के पहले लगने वाले Tax सिस्टम क्या होता था और कैसे Tax लगते थे, कौन कौन से Tax लग सकते थे लगते थे, जिससे GST समझने में थोड़ा आसान रहेगा। इससे पहले हम गवर्नमेंट मतलब कि दो प्रकार Tax देते थे। पहला Tax था जो डायरेक्ट Tax और इनडायरेक्ट Tax. अब डायरेक्ट Tax के अंदर भी कई सारे Tax आते हैं, income tax, capital gain tax, security transaction tax, perquisite tax और कॉर्पोरेट Tax. और इसके बाद इनडायरेक्ट Tax जो रहता था उसके अंदर आते थे sale tax, service tax, value added service tax जिसको हम VAT बोलते हैं, कस्टम ड्यूटी और एक्साइज ड्यूटी, ये सारे इनडायरेक्ट Tax होते हैं। इसके अलावा भी और सारे Tax रहते थे जिनको हम आ, बोलते हैं professional tax, dividend distribution tax, municipal tax, entertainment tax, stamp duty, registration fees, transfer tax, education tax, surcharge tax, gift tax, wealth tax, toll tax और एंट्री Tax. इतने सारे Tax रहते थे जिनको हमको कहीं ना कहीं देना ही पड़ता था। कहीं ना कहीं हम इन Tax को रिपीट भी करते थे। अब हम जान लेते हैं कि किन प्रोडक्ट पर लागू हुआ GST. तो दोस्तों, संविधान के 122वें संशोधन के मुताबिक GST सभी तरह की सेवाओं और वस्तुओं या प्रोडक्ट पर लागू होगा। सिर्फ अल्कोहल यानी कि शराब इस Tax से बाहर होगी। दूसरा, GST bill से बिल के लागू होने से किसी भी वस्तु पर केवल एक ही बार Tax लगेगा और वो भी सिर्फ प्रोडक्ट की एमआरपी पर, जो कि अब घटकर 17 से 20 परसेंट पर आ जाने की संभावना है। इससे पहले जो Tax लगता था टोटल मिलाकर 30 से 45 परसेंट तक पहुँच जाता था। तो आप देख सकते हैं GST से कितना कम Tax हो जाएगा।
अब हम जान लेते हैं कि कैसे काम करेगा GST. तो GST जो है वो तीन तरह का होगा, तीन कैटेगरी में इसको बांटा गया है। पहला होगा सीजीएसटी, जिसको हम central goods and service tax बोलेंगे। दूसरा होगा SGST, state goods and service tax, और थर्ड होगा integrated goods and service taxes, जिसको आईजीएसटी बोला जाएगा। तो सीजीएसटी जो Tax रहेगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट में लगेगा, एसजीएसटी Tax रहेगा वो रहेगा स्टेट गवर्नमेंट में के द्वारा लगाया जाएगा। स्टेट गवर्नमेंट मतलब कि आप जब कुछ सामान कुछ अपनी स्टेट में, एक स्टेट में खरीदा या बेचा जाएगा तो वहाँ पे एसजीएसटी लगेगा। और जब किसी एक स्टेट का सामान दूसरी स्टेट में बेचा जाएगा या दूसरी से खरीदा जाएगा, कहने का मतलब एक स्टेट से दूसरी स्टेट के अंदर जब ट्रांजैक्शन होंगे या हमारा बिजनेस करेंगे तब जाके वहाँ पे आईजीएसटी लगेगा। तो ये तीन Tax अब लगने वाले हैं। इसके अलावा जो सारे Tax थे इससे पिछले हमने पीछे बताया बीस इक्कीस Tax, वो सारे Tax खत्म हो जाएंगे। और अब देख लेते हैं कि GST की रेट्स इंडिया में क्या क्या रहेंगी, कितना कितना परसेंट Tax लगेगा। तो अभी तक GST को पांच स्लैब मतलब पांच कैटेगरी में Tax को बांटा गया है, जो कि जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट, ऐसे करके पांच कैटेगरी में GST को बांटा गया है। और जो कि अठारह परसेंट नॉर्मल रहेगा, अट्ठाईस परसेंट कुछ विशेष जगह पे ही एलिजिबल एप्लीकेबल होगा। GST के आने के बाद हमारी जो डेली लाइफ में डेली यूज में जो प्रोडक्ट रहेंगे, डेली यूज के सामान रहेंगे, वो सिर्फ पाँच परसेंट पर के Tax पर हमको मिलेंगे, जिससे वो सामान सस्ते हो जाएंगे। और जो हाई क्लास के कुछ लग्जरी प्रोडक्ट रहेंगे वो अट्ठाईस परसेंट पर पहुंच जाएंगे। और नॉर्मल जो Tax GST Tax रहेगा वो अठारह परसेंट रहने की संभावना है। अब हम जान लेते हैं किसी भी राज्य में सामान का एक दाम होगा। GST लागू होने से सबसे बड़ा फायदा आम आदमी को होगा। पूरे देश में किसी भी सामान को खरीदने के लिए एक ही Tax चुकाना होगा, यानी पूरे देश में किसी भी सामान की कीमत एक ही रहेगी। जैसे कोई कार अगर आप दिल्ली में खरीदते हैं तो उसकी कीमत अलग होती है, वहीं किसी और राज्य में उसी कार को खरीदने के लिए आपको अलग कीमत चुकानी पड़ती थी। इसके GST लागू होने से कोई भी सामान किसी भी राज्य में एक ही रेट पर मिलेगा, चूंकि Tax सबका समान हो जाएगा GST के आने के बाद। अब हम बात करते हैं कि किस सामान की कीमत होगी कम। GST लागू होने से Tax का ढांचा पारदर्शी होगा, जिससे काफी हद तक Tax विवाद जो होते रहते हैं वो कम होंगे। इसके लागू होने के बाद राज्यों को मिलने वाला VAT, मनोरंजन कर, luxury tax, lottery tax, entry tax आदि भी खत्म हो जाएंगे। फिलहाल जो सामान खरीदते समय लोगों को उस पर तीस से पैंतीस परसेंट Tax के रूप में चुकाना पड़ता था, वो भी घटकर अब सत्रह से बीस परसेंट पर आने की संभावना है।
GST लागू होने पर कंपनियों और व्यापारियों को भी फायदा होगा। सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जब सामान बनाने की लागत घटेगी तो इससे सामान भी सस्ता होने की संभावना रहेगी। और अब जान लेते हैं GST bill के मेन पॉइंट्स क्या क्या हैं। One nation one tax system रहेगा। गरीबियों के उपयोग की वस्तुएं GST से बाहर होगी। GST तीन प्रकार का होगा, जिसको हम पहले से ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। CGST central goods service tax, SGST और आईजीएसटी, ये तीन कैटेगरी में सीजीएसटी रहेगा। कच्चा बिल पक्का बिल व्यवस्था समाप्त हो जाएगी। GST से छोटा व्यापारी भी बैंक लोन आसानी से ले पाएगा। रियल टाइम डाटा अवेलेबल होगा। महंगाई दर पर कंट्रोल होगी। रेस्टोरेंट में खाना खाना सस्ता होगा। घर में उपयोग होने वाली इलेक्ट्रिकल गुड्स सस्ते हो सकते हैं, क्योंकि अब एक्साइज ड्यूटी जो साढ़े बारह परसेंट तथा VAT Tax साढ़े चौदह परसेंट दोनों स्थान पर केवल GST होगा देना होगा, जो कि अठारह परसेंट ही चुकाना पड़ेगा। इससे पहले साढ़े बारह और साढ़े चौदह आपका ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन परसेंट करीब हमको देना होता है। इस कारण से इलेक्ट्रिकल गुड्स सस्ते हो सकते हैं। अभी मकान खरीदते समय Service Tax और VAT Tax दोनों देने पड़ते थे, लेकिन GST bill के बाद सिर्फ GST देना होगा। इस कारण से मकान खरीदना और बेचना भी सस्ता हो जाएगा। किसी भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को एक्साइज ड्यूटी, Sales Tax समेत लगभग तेरह से चौदह तरह के Tax चुकाने पड़ते थे, जिसमें समय और पैसा दोनों ही अधिक लगता था। लेकिन जब GST bill के बाद सिर्फ एक ही Tax भरना होगा और अन्य कार्यालयों के चक्कर, पेमेंट, रिटर्न आदि से आज़ादी मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था हमारा एक छोटा सा video जिसमें हमने समझा कि GST क्या होता है और कौन-कौन से Tax को रिप्लेस करेगा GST, साथ में GST के लाभ और फायदे क्या होंगे और कितने टाइप का GST रहेगा। यदि video में batai gai jaankari आपको अच्छी लगे तो Video को Like और Share करना ना भूलें और इसी प्रकार के अन्य Video अपडेट्स के लिए आप हमारे ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लें। तो मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।